आज की क्लास ना बेहद आसान क्लास होगी, लेकिन इंपॉर्टेंट होगी। देखो, आसान कोई चीज है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है। ये मतलब एक एक आर्ट होता है जो आपको कुछ मुश्किल चीजें भी आपको आसानी से समझाई जा सकती हैं। वो आज की क्लास में आपको पता चलेगा कि कैसे आप आसानी से इंग्लिश को सीख सकते हो। तो क्लास को पूरा देखिएगा, क्योंकि आज की क्लास में जो भी कराऊंगी, जो भी पढ़ाऊंगी, आसान तो है, लेकिन आपको पर्पस पता चलेगा कि कब, कहाँ, क्यों, कैसे इस्तेमाल होता है। ये सब आपको आज की क्लास में देखने को मिलेगा। क्लास को चलिए शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy. अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा, ताकि आगे के आने वाली क्लासेस आपको मिलती रहें। साथ ही जो लोग हमें हमारे ऑलरेडी सब्सक्राइबर्स हैं, जो रोज क्लास को अटेंड करते हैं, उनको थैंक यू। आप लोग क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि आगे मैं क्लास को शुरू कर सकूं। सबसे पहले शब्द की बात करेंगे जो कि है वॉज। ये आपको हर उस वाक्य में इस्तेमाल होता हुआ दिख जाएगा जिसके अंत में था, थी इस्तेमाल हो रहा हो या रहा था, रही थी इस्तेमाल हो रहा हो। मतलब दो इस्तेमाल है इसका, ठीक है। लेकिन एक कॉमन क्या है कि ये पास्ट में यूज होता है। This is very important. अगर ये नहीं पता होगा तो फिर गलत वाक्य बना लोगे, या तो इसको प्रेजेंट में यूज कर डालोगे या तो फ्यूचर में यूज कर डालोगे। उन दोनों ही सूरतों में आप गलत होगे। आपको वॉज का इस्तेमाल पास्ट में करना है और आई, ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ ही इसका इस्तेमाल करना है। जैसे मैं एक व्यापारी था, आई वॉज अ बिजनेसमैन। मैं दौड़ रहा था, आई वॉज रनिंग। यहाँ पर दोनों ही एग्जाम्पल्स में मैंने आई लिया है। आप इन सब का ही, शी, इट और कोई नाम मान लो, अपना ही नाम लेकर के इसको फर्दर एग्जाम्पल आप बना के कॉपी पर होमवर्क इसका कर सकते हो, ठीक है। कि मैंने ये एग्जाम्पल दे दिया, आप मैंने एक सब्जेक्ट पे बेस्ड एग्जाम्पल दे दिया, आप ही, शी, इट और नाम के बेसिस पे आप इसको कर लेना। अगला शब्द है वर, और ये कॉपी पेस्ट कर लो। वॉज का जो भी यूजेज है ना, वर का भी वही यूजेज है। अलग कहां पर है फिर मैम, फिर दो शब्द क्यों है भाई? मैं बताती हूँ। वॉज जो है वो he he she it name और आई के साथ इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन वर वहीं पर you we दे के साथ इस्तेमाल हो रहा है। तो this is the basic difference was और वर में, है ना। बाकी सारे यूजेज जिसके कॉपी पेस्ट कर लो बिल्कुल, है ना। वॉज जहां पे यूज होगा वर भी वहां पे यूज हो जाएगा, बस सब्जेक्ट चेंज हो जाएगा। जैसे हम खेल रहे थे, वी वर प्लेइंग, हम व्यापारी थे, वी वर बिजनेसमैन। अगला शब्द है would, W O U L D. L silent रहता है, साइलेंट लेटर्स वाला रूल के हिसाब से, आ, लेकिन इसका मतलब जो है वो गा गे गी होता है। मतलब वाक्य के एंड में गा गे गी अगर इस्तेमाल हो रहा है तो और वो वाक्य जो है वो पॉसिबिलिटी दिखाने वाला, संभावना दिखाने वाला है, तो आप ये मान के चलो कि उसमें वुड का इस्तेमाल होगा। एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन वुड के बारे में, विल का पास्ट फॉर्म होता है वुड।
इस्तेमाल ये सबके साथ हो जाता है और ये ऐसे वाक्यों में भी इसका इस्तेमाल देखने को मिलता है जो फ्यूचर से रिलेटेड है, परंतु पास्ट में कहे जाने वाले वाक्य हैं। ठीक है? कैसे होते हैं वाक्य देख लो। वह हमें कभी धोखा नहीं देगा। He would never cheat us he would never cheat us मुझे लगा कि वो परीक्षा पास कर लेगा। I thought that he would pass the exam ठीक है? तो I thought I thought ही यहाँ पर पास्ट को दिखा रहा है और आपने फ्यूचर के बारे में बात करी। पास्ट में फ्यूचर के बारे में बात करी। तो I thought that he would pass the exam उन्होंने कहा कि वो मेरी मदद करेंगे। They said that they would help me है ना? अब ये संभावना जताने वाला वाक्य है। हो सकता है जब आपको ज़रूरत हो तो वो हेल्प न करें। इसकी श्योरिटी नहीं है, प्रोबेबिलिटी है, संभावना है ना? तो यहाँ पर हमने वुड का इस्तेमाल किया। अगला शब्द है डिड, जिसका मतलब एक नॉर्मल स्टेटमेंट की तरह से हम देखें तो किया के तौर पर इस्तेमाल होता है। ये क्वेश्चन पूछने के लिए इस्तेमाल होता है। तो जब ये क्वेश्चन पूछने के लिए इस्तेमाल होगा तो ये क्या था, क्या थे, क्या थी, इस तरीके से इस्तेमाल हो जाएगा। क्या या, क्या ये, क्या ये, इस तरीके से इस्तेमाल हो जाएगा, या फिर की या ये, इनके तरीके से भी इस्तेमाल हो जाएगा। तो मल्टीपल यूज़ है, एक शब्द है लेकिन एक चीज कॉमन है क्या, एक चीज याद रखनी है क्या, दैट इज कि ये पास्ट में यूज होता है डिड का इस्तेमाल। ठीक है, और ये इस्तेमाल सबके साथ हो जाता है तो एक्स्ट्रा कुछ रूल याद रखने की जरूरत यहाँ पर नहीं है। जैसे मैंने अपना होमवर्क किया, आई डिड माई होमवर्क. क्या मैंने पढ़ाई की, डिड आई स्टडी. उसने पढ़ाई नहीं की, ही डिड नॉट स्टडी. तो मैंने आपको यहाँ पर पॉजिटिव, इंटरोगेटिव, नेगेटिव तीनों तरीके का एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पर दे दिया। अगला शब्द है हैड, जिसका मतलब होता है पास था, और ये जो है दो तरीकों से इस्तेमाल होता है। सबसे पहला इस्तेमाल तो ये पास्ट में होता है, ये कॉमन है, मतलब ये दो तरीकों में, दोनों तरीकों में ये कॉमन है कि पास्ट ही में इस्तेमाल हो रहा है दोनों। लेकिन दो तरीका क्या है, एक मेन वर्ब और एक helping verb, ऐसे इस्तेमाल होता है। मेन वर्ब में जब भी यह इस्तेमाल होगा मेन वर्ब के तौर पर, वाक्य में जो मतलब है वो पास था, कोई चीज आपके पास थी या उसका ऐसा फीलिंग है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली कुछ भी हो सकता है, उसके हिसाब से यूज होगा। यूज ये सबके साथ हो जाएगा। जैसे उनके पास एक कार था, दे हैड अ कार, पास था, दे हैड अ कार। ठीक है, दूसरा है helping verb के तौर पर चेंज क्या होता है, चेंज ये होता है कि ये helping verb के तौर पर यूज होता है, बस इतना सा ही चेंज होता है। बाकी helping verb के तौर पर भी ये पास्ट वाले वाक्यों में इस्तेमाल होता है और रूल जो है वो सेम रहता है, सबके साथ इस्तेमाल होता है। ठीक है, वह पढ़ाई कर चुका था, he had studied. Helping verb का मतलब क्या होता है, जो वाक्य को बनने में मदद करे, वाक्य में एग्जैक्टली आपको उसका वर्ड ट्रांसलेट होता हुआ नहीं दिखेगा मतलब, लेकिन उसके नहीं रहने पे वाक्य नहीं बनेगा, तो helping verb का ये मतलब होता है। ठीक है, अब हैड के साथ ही मिलकर के टू बनाता है हैड टू, जिसका काफी यूज होता है और उसका मतलब ना था, ना थी, ना पड़ा, नि पड़ी, ना पढ़ता था, नि पढ़ती थी, इस तरीके से ये यूज होता है। और हैड टू भी सबके साथ यूज होता है। क्यों? क्योंकि टू तो लगा जरूर है इसमें, पर पहले हैड लगा हुआ है तो हैड का रूल फॉलो होगा यहाँ पर, ठीक है। तो उसे जाना था, ही हैड टू गो, उसे जाना पड़ा, ही हैड टू गो, उसे जाना पड़ता था, ही हैड टू गो। तो तीनों तरीके से आप कैसे भी बोलो, आपकी इसकी अंग्रेजी जो है ही हैड टू गो ही होगा, चाहे आप ना था करो, ना पड़ा करो, ना पढ़ता था करो, ठीक है। तीनों ही सोच, देखो बोलने का ना बस डिफरेंस हो जाता है। मैं किसी अलग तरीके से बात करती हूँ, आप किसी अलग तरीके से बात करते हो, आपका दोस्त किसी और तरीके से बात करता होगा या होगी, है ना। तो बस वहां डिफरेंस आ जाता है। बाकी मैं, मैं सारे मतलब क्यों बता देती हूँ बताओ तो, जैसे मान लो मैंने आपको सिर्फ इसका मतलब, मैं क्या कोशिश करती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ आपको सारे मतलब बता दूं, है ना। जैसे मान लो मैंने आपको बताया कि जाना था, ना था, बस मैंने आपको बताया, ठीक है। तो आप कर लोगे ट्रांसलेट, जब भी कोई बोलेगा या आपको बोलना होगा कि ना था तो ही हैड टू गो आप बोल लोगे। लेकिन मैंने अगर आपको नहीं बताया कि ना पड़ा या ना पढ़ता था, तो मान लो कभी आप ही बोल रहे हो कि अरे मुझे जाना पड़ा, अरे मुझे जाना पड़ता था, इसकी अंग्रेजी नहीं कर पाओगे फिर, है ना। फिर कंफ्यूजन चलेगा दिमाग में कि मुझे तो खाली ना था का पता था। इसी वजह से मैं क्या करती हूँ, मैं आपको सारे के अंग्रेजी बता देती हूँ, सो that आपको किसी भी तरीके से ट्रांसलेट करने में दिक्कत ना हो यहाँ पर। फिर अगला शब्द है हैड बीन। यहाँ पर भी हैड के साथ बीन का प्रयोग मैं आपको बता रही हूँ। हैड का रूल ही फॉलो होगा तो ये सबके साथ इस्तेमाल होगा। मतलब जो है इसका बनता है ता रहा था, ती आ रही थी, ते आ रहे थे। ये इस तरीके से वाक्य में आपको दिखता है, जैसे वह पढ़ता आ रहा था, ही हैड बीन स्टडिंग। आगे बढ़ेंगे, वुड बी के बारे में बात करेंगे। वुड बी आप कब वाक्य में यूज करोगे? जब आप रहे होंगे, रहे होगे, रही होगी या रहा होगा यूज कर रहे होगे तो वुड बी का यूज कर लेना वाक्य में। वाक्य में वुड बी अगर यूज कर रहे हो तो आप किसी के भी साथ यूज कर सकते हो। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं, वह आ रहा होगा, ही वुड बी कमिंग, वे लोग पढ़ रहे होंगे, दे वुड बी स्टडिंग। फिर है हमारे पास विल हैव, जिसका मतलब होगा या होगी, ये दो तरीके से इस्तेमाल होता है। और होगा होगी जो है वो हिंदी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या बोल रहे हो, बट दोनों ही जगहों पर आप विल हैव को ट्रांसलेट करोगे, है ना। इसका इस्तेमाल भी सबके साथ कर सकते हैं, जैसे उसके पास एक कुत्ता होगा, he will have a dog, उनके पास एक नया घर होगा, they will have a new house. Clear हो गई बात? तो चलिए, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने सीखे कुछ ऐसे शब्द जिनका इस्तेमाल हमें करना पड़ता है जब हम अंग्रेजी बोलते हैं, और इसका इन एंड आउट मैंने आपको बता दिया, कब, कहाँ, क्यों, कैसे ये वाक्य इस्तेमाल होते हैं, कैसे आप इसको सीख सकते हो इस्तेमाल करना, क्या देख के पहचान सकते हो, सब कुछ आज की क्लास में कराया। कमेंट करके मुझे बताओ क्लास कैसी लगी, बढ़िया लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। नए हैं अगर चैनल पर तो Sanreeti English Academy आप देख रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर दीजिएगा ताकि आगे आने वाली क्लासेस जो है आपको मिलती रहे। और हाँ, क्लासेस को लाइक और शेयर करके मुझे कमेंट करके बताना मत भूलिएगा कि ये क्लासेस आपको कैसी लगती हैं।
इसके अलावा कोई कोर्स अगर आप करना चाहते हैं, जैसे बेसिक से प्रो स्पोकन इंग्लिश का कोर्स है, इंग्लिश राइटिंग का कोर्स है, ग्रामर का कोर्स है, रीडिंग का कोर्स है और ये ई बुक्स है हमारी, ये सब आपको मिल जाती हैं। Sanreeti English Academy करके हमारी ऐप है जो कि गूगल प्ले स्टोर पर है। वहां से ऐप को आपको डाउनलोड और इंस्टॉल करना है और बेसिक डिटेल्स डाल के रजिस्टर कर लेना है ऐप पर, मतलब नम, नाम नंबर डालो और रजिस्टर कर लो। फ्री और पेड दोनों क्लासेस अवेलेबल हैं, तो ऐप जो है आपका व्यर्थ नहीं होगा, आप फ्री में भी अंग्रेजी वहां पर सीख सकते हो, क्लासेस अवेलेबल हैं फ्री में भी, ठीक है। इसके अलावा आप ये वाली जो नंबर है इस पर आप संपर्क कर सकते हो अगर आपको आ, कोई परचेज करते वक्त कोई दिक्कत अगर आ रही है या जानकारी चाहिए किसी कोर्स के बारे में, तो इस नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज के जरिए संपर्क करें, हमारी टीम आपको खुद कॉन्टैक्ट कर लेगी। इसके अलावा ये ई बुक्स यहाँ पर भी अवेलेबल हैं, ये पीडीएफ वाली किताबें हैं, तो आप मेक श्योर करें कि आप पेमेंट करने के बाद इनको डाउनलोड करें और अपने पास सुरक्षित रखें। इसके अलावा फेसबुक इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर हमारा चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा और व्हाट्सएप का ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा। रोज जो क्लास डालती हूँ ना यूट्यूब पर, वो व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर भी चली जाती है, सो that आपको फोन पर ही मिल जाए क्लास और आप वहीं से सीधे प्ले करके क्लास को अटेंड कर सको। क्लियर? चलिए मिलूंगी आपसे आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching, stay tuned to Sanreeti English Academy.